हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर और आज हम GTA 5 का कोई नया वेरिएंट लेकर आओ। आप सभी करते हैं कि भाई GTA 5 जैसा कोई बढ़िया सा गेम लेकर आओ और भाई ये ग्राफिक्स और रैम वगैरह मत बताया करो, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं है। हमको हाई एंड डिवाइस के लिए चाहिए कितने भी जीबी साइज हो। तो भाई आज की वीडियो आप लोगों के लिए होने वाली है। स्पेशली यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ Top5 के open world like GTA 5 जैसे Android गेम, जिनके अंदर आप लोग GTA 5 की तरह मिशंस कर सकते हो। और भी बहुत सारे यहाँ पे आप लोगों को सुपर कार्स देखने को मिलते हैं। एंड भाई ग्राफिक्स भी काफी हद तक यहाँ पे आपको GTA 5 level के देखने को मिलेंगे। और वीडियो शेयर कीजिए और लास्ट तक जरूर देखना, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और हम लोग चलते हैं फर्स्ट नंबर की गेम पर, Grand Criminal Online. यह गेम आपको GTA 5 जैसा ही फील कराएगा और इस गेम में आप अपना कैरेक्टर कस्टमाइजेशन और कार्स वगैरह किसी की भी छीन के ड्राइव करना, ओपन वर्ल्ड मैप को एक्सप्लोर करना, ये सारी चीजें आप लोग इस गेम के अंदर कर सकते हो एंड ढेरों मिशंस मिल जाते हैं। ये गेम ऑनलाइन रहने वाला है, तो यहाँ पे आप लोगों को जो भी कार वगैरह मिलेगी ना, मतलब भाई वो सारे के सारे ऑनलाइन रियल प्लेयर होने वाले हैं। यहाँ पे आपको बर्ड्स एनिमी देखने को नहीं मिलते हैं और नेक्स्ट लेवल के ग्राफिक के साथ साथ बहुत बड़ा ओपन वर्ल्ड मैप, जिसमें आप लोग यहाँ पे कार चला सकते हो, बाइक चला सकते हो, एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर और भी बहुत सारे व्हीकल को आप लोग गेम के अंदर ड्राइव कर सकते हो। गेम के सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो भाई इस गेम को आप लोग ईजिली यहाँ पे 3 से 4 जीबी रैम या 6 जीबी रैम वाले फोन में ईजिली प्ले कर सकते हो। एंड गेम के साइज की बात करें तो 1.4 जीबी इस गेम का साइज रहेगा और गेम ऑनलाइन भी है और काफ़ी बेस्ट गेम है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा एक बार ट्राई ज़रूर करना। एंड हम लोग चलते हैं अपने सेकंड नंबर के गेम की तरफ, देखते हैं गाइस सेकंड नंबर का गेम क्या निकल के आता है। ऑल राइट गाइस, हमारा जो सेकंड नंबर का गेम निकल के आ रहा है UCDS 2 car driving simulator, ये भी बहुत ही ज्यादा हाई ग्राफिक्स गेम रहने वाला है भाई। इस गेम के अंदर तो आपको भाई शुरुआत में ही लैम्बोर्गिनी देखने को मिल जाती है। और भाई ये कोई पीसी का ग्राफिक्स नहीं है, ये एक मोबाइल का ग्राफिक्स है। मैं खुद भी हैरान हो गया था जब ये गेम प्ले स्टोर पे आया और भाई इस गेम ने तबाही मचा दी, क्योंकि भाई गेम का ग्राफिक्स बहुत ही ज्यादा एडवांस लेवल का देखने को मिलता है। उसी हिसाब से इस गेम के अंदर आपको कई तरह के मिशंस देखने को मिलते हैं, फ्यूचरिस्टिक वर्ल्ड देखने को मिलता है, ओपन वर्ल्ड मैप में देखने को मिलता है। और भाई ग्राफिक्स मेरा पर्सनली इस गेम के अंदर फेवरेट रहने वाला है। इस गेम के अंदर आप लोग ज्यादातर कार ड्राइविंग कर सकते हो।
लेकिन कार ड्राइविंग के अलावा भी यहाँ पे आप लोगों को कई सारे चॉइसेस देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पे नए नए मिशन कर सकते हो, ड्रिफ्टिंग, रेसिंग और भी यहाँ पे आप लोग को ऑफ रोड वाले मैप देखने को मिल जाते हैं। और भाई गेम के अंदर आपको ज़्यादातर सुपर कार्स ही चलाने को मिलेंगे, जैसे टेस्ला मस्टैंग और भाई लैम्बोर्गिनी जैसी कार गेम के अंदर देखने को मिलेगी, जिसको आप मिशन को पूरा करके अनलॉक कर सकते हैं। एंड गेम के सिस्टम रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो चार से सिक्स जी बी रैम के मोबाइल में आराम से चल जाएगा। चलते हैं गाइज हम लोग अपने थर्ड नंबर के गेम की तरफ देखते हैं। गाइज थर्ड नंबर का गेम क्या निकल के आता है? ऑल राइट गाइज, हमारा जो थर्ड नंबर का गेम है मेडाउ टू बिग सिटी ऑनलाइन। भाई इस गेम को बहुत सारे लोग हमारे चैनल वाले जो है यूजर जो है जानते होंगे इस गेम के बारे में, लेकिन भाई लिटरली मैं ये गेम के बारे में जितना बात करूं उतना कम रहेगा, क्योंकि भाई इस गेम ने भाई नेक्स्ट लेवल के एडवांस लेवल के फीचर इस गेम के अंदर प्रोवाइड कराए हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को भाई बहुत ही बड़ा ओपन वर्ल्ड मैप देखने को मिलता है और भाई रियलिस्टिक ग्राफिक्स, जो GTA 5 में ग्राफिक्स है ना भाई, लिटरली मैं हूबहू इस गेम का ग्राफिक्स भी वैसा ही है, बट ये फोन के अंदर चलने वाला गेम है। बट यहाँ पे आप लोग को जो है कई सारे मिशंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप लोग ओपन वर्ल्ड मैप को एक्सप्लोर कर सकते हो, एंड रोबरी से लेके ढेर सारे मिशंस हैं इस गेम के अंदर जो भाई स्टोरी लाइन की तरह चलते हैं और भी बहुत ही ज्यादा मजा आता है, लाइक GTA 5 की तरह। और भाई यहाँ पे आप लोगों को ग्राफिक्स बहुत ज्यादा एडवांस लेवल देखने को मिलेगा। किसी की भी बाइक, कार, हेलीकॉप्टर जैसे व्हीकल को आप लोग छीन के ड्राइव कर सकते हो। और भाई जैसा कि आप लोग यहाँ पे GTA में करते हो, वैसा अगर आप लोग इस गेम में करोगे तो भाई इस गेम की पुलिस जो है ना आपको पीछा नहीं छोड़ती है। और सबसे मेन चीज मेरे को इस गेम का ग्राफिक्स बहुत ज्यादा अच्छा लगा है। गेम के सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो भाई इस गेम को आप लोग फोर से सिक्स जी बी रैम या थ्री जी बी रैम वाले फ़ोन में भी प्ले कर सकते हो, लेकिन उसमें आपको ग्राफिक्स अपने डिवाइस के हिसाब से करना पड़ेगा। यहाँ पे जो फ़ोन के अंदर गेम लैग हो सकता है थ्री जी बी रैम वाले फ़ोन में, लेकिन चार से सिक्स जी बी रैम वाले फ़ोन में स्मूथली गेम चलने वाला है। और गेम के साइज की बात करें तो nine hundred M B on almost ये गेम का साइज वन जी बी रहने वाला है और गेम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही प्ले हो जाता है। मैं अभी ऑफलाइन मोड प्ले कर रहा हूं, जिसमें मैंने ओपन वर्ल्ड मैप को एक्सप्लोर करने का डिसीजन लिया था और मैं ओपन वर्ल्ड मैप को एक्सप्लोर कर रहा था नई नई कार के साथ, जिसको मैंने छीन छीन कर ड्राइव किया है। चलते हैं गाइज हम लोग अपने फोर्थ नंबर के गेम की तरफ देखते हैं। गाइज फोर्थ नंबर का गेम क्या निकल के आता है? तो गाइज हमारा जो फोर्थ नंबर का गेम निकल के आ रहा है गैंग्स टाउन स्टोरी। भाई ये जो है ना GTA 5 और GTA सन एज का मिक्सचर गेम रहने वाला है। यहाँ पे आप लोग इस गेम को छोटा GTA कह सकते हो।
क्योंकि भाई ये गेम जो है ना भाई पूरे तरीके से GTA S S का मैप प्रोवाइड करता है और यहाँ पे आप लोगों को GTA 5 वाले कई तरह के मिशंस देखने को मिलते हैं। ग्राफिक्स भी बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल रहने वाला है इस गेम का और काफ़ी अच्छे ग्राफिक के साथ साथ यहाँ पे आपको ढेर सारे मिशंस और ढेर सारे कम से कम मतलब भाई 150 प्लस सुपर कार देखने को मिलते हैं गेम के अंदर और बहुत बड़ा ओपन वर्ल्ड मैप है, तो आप लोग गेम को मैप को भी एक्सप्लोर कर सकते हो। गेम के सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो भाई इस गेम को आप लोग ईजिली 3 से 4 जीबी रैम वाले फोन में प्ले कर सकते हो। एंड गेम के साइज की बात करें तो 775 एमबी इस गेम का साइज रहेगा और गेम ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही प्ले हो जाता है। कई तरह के कैमरा एंगल्स पे आप लोग गेम को प्ले कर सकते हो, ढेर सारे मिशंस हैं, ओपन वर्ल्ड मैप एक्सप्लोर कर सकते हो। एंड भाई गेम के अंदर आपको बहुत सारे सुपर कार भी देखने को मिलते हैं और मिशन भी कर सकते हो कई तरह के, जिसमें आप लोग अपना खुद का घर, गैराज वगैरह भी खरीद सकते हो और भाई पूरा GTA वाला मजा इस गेम के अंदर ले सकते हो। चलते हैं गाइज हम लोग अपने फिफ्थ और लास्ट नंबर के गेम की तरफ देखते हैं। गाइज फिफ्थ नंबर का गेम क्या निकल के आता है, तो गाइज हमारा जो फिफ्थ नंबर का गेम निकल के आ रहा O W R C open world racing car है। भाई ये एक तरह का कार रेसिंग गेम है, लेकिन भाई इस गेम के अंदर आपको GTA 5 लेवल का बहुत ही बड़ा ओपन वर्ल्ड मैप देखने को मिलता है। ढेर सारे सुपर कार को ड्राइव कर सकते हो सिटी से लेके ऑफ रोड मैप भाई, और भी मिलिट्री बेस और भी उसके अलावा बहुत सारे लोकेशंस ऐसे हैं जो भाई काफी हद तक मैच करते हैं GTA 5 के मैप से। और यहाँ पे आप लोगों को भाई ढेर सारे सुपर कार चलाने को मिलते हैं। यहाँ पे आप लोग भाई रेसिंग करना चाहो रेसिंग कर सकते हो, ड्रिफ्टिंग करना चाहो ड्रिफ्टिंग कर सकते हो, ओपन वर्ल्ड मैप को एक्सप्लोर करना चाहो तो भाई वो भी इजीली कर सकते हो। ये गेम बहुत ही ज्यादा अच्छा रहने वाला है क्योंकि मैंने इस गेम को प्ले किया अपने डिवाइस के अंदर और भाई मैंने लिटरली में प्ले करने के बाद ना मेरे को ऐसा एक्सपीरियंस हुआ कि भाई इसके जैसा गेम तो और कोई रह ही नहीं सकता। बस इसमें आप लोग कार से बाहर नहीं निकल सकते अपनी कार को। लो भाई कहीं भी घूमो और कहीं भी मजे करो, बट ऐसा नहीं है कि GTA 5 की तरह आप लोग किसी की भी कार छीन के ड्राइव कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिशंस करने पड़ेंगे और मिशन करने के बाद अपनी सुपर कार अनलॉक करने के बाद आप लोग कई सारे यहाँ पे आप लोग इवेंट्स में जा सकते हो एंड कई सारे सुपर कार को अनलॉक कर सकते हो। गेम के सिस्टम रिक्वायरमेंट की बात करें तो भाई इस गेम को 3 से 4 जीबी रैम वाले फोन में प्ले कर सकते हो। एंड गेम के साइज की बात करें तो भाई 449 एब ऑलमोस्ट 450 एब इस गेम का साइज रहेगा और गेम ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही प्ले हो जाता है। होपफुली गाइज आप लोग को यहाँ पे टॉप 5 के open world like GTA 5 जैसे Android Games आपको पसंद आए हो।
अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care guys.